Narayan Narayan, Savita S S blouse designer channel में आप सभी का स्वागत है। सही फिटिंग ब्लाउज बनाने के लिए हमें सही तरीके से नाप लगाना आना चाहिए। अगर हम नाप सही लगाएंगे तो हमारे ब्लाउज की कटिंग सही होगी और कटिंग सही होगी तो ब्लाउज की फिटिंग भी सही आएगी। अभी तक मैंने आपको बताया है आगे के चेस्ट को आधा इंच या एक इंच बढ़ाकर रखते हैं तो आर्महोल्स के यहाँ सल नहीं बनते और गला भी नहीं उतरता। अभी हम इस ब्लाउज की कटिंग करेंगे। इसमें पीछे के पार्ट को आधा इंच बढ़ाकर रखेंगे। अब सवाल ये है, बढ़ाकर क्यों रखेंगे? जिसकी पीठ चौड़ी होती है उसके लिए हम पीछे के पार्ट को बढ़ाकर रखेंगे। अभी हम जो ब्लाउज की कटिंग करेंगे उसमें हम पीछे के पार्ट को आधा इंच बढ़ाकर रखेंगे। मैं आपको ब्लाउज से नाप लगाकर दिखा देती हूँ। सबसे पहले हम ब्लाउज को उल्टा रख लेंगे, सही से जमा लेंगे चारों साइड से। आगे का हुक इसका खोल देंगे क्योंकि इसका पीछे का पार्ट बड़ा है तो ये सही से जम नहीं पा रहा है। अब हमने इसको फैला कर रख लिया है। अब इसकी हम लंबाई नापेंगे। लंबाई साढ़े चौदह इंच है। चेस्ट चेस्ट इसका बीस आ रहा है, पीछे के पार्ट का बीस रखेंगे। अब हम इसके शोल्डर नापेंगे। शोल्डर की चौड़ाई इसकी ग्यारह इंच है। अब इसके आर्म होल्स नाप लेते हैं। आर्म होल्स की लंबाई साढ़े छह इंच है। अब हम इसको सीधा रखेंगे। आगे का चेस्ट नापेंगे। आगे का चेस्ट आ रहा है इसका उन्नीस, एक इंच कम है पीछे से। आर्म होल्स लंबाई आगे की, आर्म होल्स की लंबाई भी आगे की भी साढ़े छह आ रही है। आप इस नाप को नोट करके लिख कर भी रख सकते हैं या डायरेक्ट ब्लाउज से लेकर भी लगा सकते हैं। कपड़े को हमने डबल फोल्ड कर रख लिया है। अब हम इसके शोल्डर का साइज लगाएंगे। शोल्डर की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच। शोल्डर नापे थे हमने ग्यारह इंच आ रहा था तो ग्यारह का आधा साढ़े पाँच। गले की चौड़ाई सवा दो इंच पर निशान लगाएंगे। गले में हम पाइपिंग नहीं लगा रहे हैं, गले को पलटेंगे इसलिए सवा दो इंच पर लगा रहे हैं।
आर्मोल्स लंबाई साढ़े छः इंच, साढ़े छः इंच पर लगाएँगे आर्मोल्स की लंबाई। अब हम इसकी लंबाई लगा लेते हैं। लंबाई साढ़े चौदह इंच, एक इंच मार्जिन साढ़े पंद्रह। अब हम चेस्ट का साइज़ लगाएँगे। चेस्ट पीछे का बीस था, बीस का आधा दस, दो इंच मार्जिन बारह पर निशान लगाएँगे। अब हम गले की लंबाई को नीचे से पट्टी को नाप लेते हैं। जितनी भी पट्टी आएगी गले की उसमें आधा इंच मार्जिन को बढ़ाकर निशान लगाएँगे। यहाँ से चौड़ाई तीन इंच फैला लेंगे। ऊपर से लंबाई में आठ इंच पर निशान लगाएँगे। तिरछा निशान लगाकर यहाँ से गले के नीचे तक तिरछा शेप से मिला देंगे। आर्मोल्स गोलाई पौने दो इंच पर लगाएँगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। गले का जिस शेप में हमने निशान लगाया है लगाया है उसी शेप में हम गले की कटिंग कर लेंगे। अब हम आगे के पार्ट में निशान लगाएँगे। आगे के पार्ट में शोल्डर चौड़ाई रखी है साढ़े पाँच इंच, गले की चौड़ाई रखी है ढाई इंच, आर्मोल्स लंबाई रखी है साढ़े छः इंच, गले की लंबाई रखी है साढ़े छः इंच। कंप्लीट हमें छः इंच का चाहिए। नीचे से तीन इंच फैला लिया है। गोल शेप दे देंगे।
चेस्ट, आगे का चेस्ट हमारा उन्नीस था, उन्नीस का आधा साढ़े नौ साढ़े नौ में दो इंच मार्जिन, साढ़े ग्यारह। प्रिंसेस कट में कटिंग करूँगी तो डेढ़ इंच और मार्जिन प्लस करूँगी तो साढ़े ग्यारह, साढ़े बारह, तेरह इंच पर निशान लगाएँगे चेस्ट का आगे के। आगे का चेस्ट हमने रख लिया तेरह इंच। प्रिंसेस कट में मैं आगे के पार्ट में साढ़े तीन इंच मार्जिन रखती हूँ। ये दो इंच मार्जिन, यहाँ पर डेढ़ इंच, साढ़े तीन हो गया टोटल। आर्मोल्स गोलाई सवा इंच पर लगाएँगे। आगे से आगे हुक्का बना रहे हैं, इसलिए हम सवा चार पर निशान लगाएँगे। मैं आधा इंच से कम ही दबाती हूँ आई पट्टी और हुक पट्टी बनाने में, इसलिए मैं सवा चार पर निशान लगाती हूँ। लंबाई पीछे की हमने साढ़े पंद्रह रखी थी। ये प्रिंसेस कट हम सल वाला बना रहे हैं तो इसमें आगे के पार्ट में एक इंच लंबाई और बढ़ाएँगे तो आगे की हो जाएगी साढ़े सोलह लंबाई। आगे की लंबाई साढ़े सोलह पर लगाएँगे। इस निशान को यहाँ से मिलाते हुए आर्मोल्स के यहाँ मिला देंगे। आर्मोल्स के यहाँ प्रिंसेस कट डिजाइन में कटिंग करूँगी, इसलिए प्रिंसेस कट डिजाइन में कटिंग करती हूँ मैं तो एक इंच आर्मोल्स के यहाँ से बढ़ाकर रखती हूँ। सिलाई के बाद आर्मोल्स के यहाँ की कटिंग करूँगी। इसका सिलाई के वीडियो देखना है आपको तो मेरे चैनल पर पहले से ही डला हुआ है प्रिंसेस कट सल वाला ब्लाउज सिलाई का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
Thank you.
यहाँ पर हम मेन पॉइंट पर निशान लगाएंगे। मेन पॉइंट आप नाप लेते समय बॉडी से भी नाप ले सकते हैं और ब्लाउज से भी। ब्लाउज को इस तरीके से रखकर नीचे से जो हमने सल डाली है उसका नाप ले लेंगे। इसकी लंबाई साढ़े पाँच आ रही है तो हम आधा इंच बढ़ाकर रखेंगे मार्जिन, छः पर निशान लगाएंगे।
यहाँ पर भी छः पर सल बनाएँगे। यहाँ पर हम सवा दो इंच लंबी सल बनाएँगे, आधा इंच से कम दबाएँगे। इस साइड भी छः पर निशान लगाएँगे लंबाई में और यहाँ से दो इंच छोड़ेंगे। यहाँ से भी दो इंच छोड़कर बीच से सल बना देंगे। इस सल को आप आधे इंच तक दबा सकते हैं। आगे हुक्का बना रहे हैं, इसलिए हम यहाँ से इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ से भी कटिंग कर लेंगे। अब हम आस्तीन निकालेंगे। आस्तीन निकालने के लिए हमने कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है, फिर एक बार और फोल्ड कर लिया है। इसकी चौड़ाई चाहिए हमें दस इंच। आर्मोल की चौड़ाई के लिए हम इस तरीके से नाप भी सकते हैं। लंबाई रखी है हमने साढ़े दस इंच, एक इंच मार्जिन गहरा, नीचे से तीन इंच बाहर निकाल कर रखेंगे इंची टेप को इस तरीके से, और साढ़े ग्यारह पर निशान लगा देंगे और इस निशान को शेप देते हुए इस निशान से मिला देंगे। अब हम आस्तीन की मोटाई नापेंगे। जितनी भी आस्तीन की मोटाई आएगी उसमें दो इंच मार्जिन को ऐड करेंगे और निशान लगा देंगे। यहाँ से तिरछी कटिंग कर देंगे। यहाँ कोने पर कट लगा देंगे। यहाँ पर हम जोड़ करेंगे कपड़े को, इतना कम है कपड़ा, यहाँ पर जोड़ लगाएँगे। अब हम मेन कपड़े की कटिंग कर लेंगे। कपड़े को डबल कर रख लिया है हमने। इस पर जो हमने अस्तर की कटिंग की है ब्लाउज की, उसको जमा कर रखेंगे। थोड़े थोड़े गैप से रखेंगे, थोड़े थोड़े गैप से रखकर और थोड़े थोड़े कपड़े की एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे।
अब हम आस्तीन की कटिंग कर लेंगे। आस्तीन को हमने चार बार फोल्ड कर कर रख लिया है। यहाँ कम है, यहाँ हम जोड़ लगाएंगे। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Narayan Narayan. Thank for watching my video.